गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चो गुर्तवाकर्शन लेसन नमबर टैन आज हम पढ़ेंगे मुक्त पतन मुक्त पतन की जैसा कि आपको बताया था बच्चों की ये एक वस्तू है और ये प्रत्वी है और प्रत्वी की तिर्जा आर प्रत्वी का द्रविमान M वस्तू का द्रविमान M और कोई M द्रविमान की वस्तू उपर से नीचे गिरती है प्रत्वी पर एच उचाई से जब वस्तू उपर से नीचे गिरती है एच उचाई से तो प्रत्वी वस्तू को अपनी ओर आकर्शित करती है इस आकर्शन के कारण वस्तु में त्वरण उत्पन होता है और प्रत्वी के आकर्शन के कारण वस्तु में त्वरण उत्पन होता है इस त्वरण को कहते हैं हम गृत्विय त्वरण और यह त्वरण है small g वस्तू गुरुत्य तरण के प्रभाव में उपर से नीचे गिरती है तो वस्तू का उपर से नीचे गिरना ही क्या कहलाता है मुक्त पतन तो लिखेंगे बच्चों मुक्त पतन क्या है प्रत्वी के गुरुत्य आकर्शन बल के प्रभाव में वस्तू का नीचे गिरना मुक्त पतन कहलाता है तो प्रत्वी के गुरुत्य आकर्शन प्रत्वी के अगरती अपनी और वस्तू को खीशती है तो प्रत्वी के गुरुत्य आकर्शन के प्रभाव में वस्तू का नीचे की और गिरना ही क्या कहलाता है मुक्त पतन अब देखिए वस्तु है वस्तु पर बल कारे करेगा एफ और वो होगा उसके द्रव्यमान और गुत्यत वरण के बराबर तो एफ बराबर समीकरण एक और जब वस्तु प्रत्वी पर नीचे गिर के आता है तो दो पिंडों के बीच में न्यूटन ने बताया था कि आकर्शन बल लगता है वो दोनों पिंडों की केंद्र से दूरी के वर्ग के विद्कमान उपाती और उनके द्रव्यमानों के गुननफल के समान उप आता है तो देखिए बच्चों ये गुर्ताकरशन बल एफ क्या होगा प्रत्वी का द्रव्यमान हम कितना मान रहे हैं एक हमने गुरुत्य नियतांक और बताया था बच्चों गुरुत्य नियतांक है हमारा कैपिटल जी प्रत्वी का द्रव्यमान कैपिटल एम वस्तु का द्रेविमान small m और प्रत्वी और वस्तु के बीच की दूरी को हम प्रत्वी की तरज्जा के बराबर मान लेते हैं वो र और उसके भी वर्ग के ये हमने गुर्टाकरशन की परीभाशह में सुत्र इस्तापित किया था उससे ये हमारा सुत्र निकला था और ये हमने प्रत्वी और वस्तू पे लागू किया है वस्तु पर बल, जो बल कारे रत होता है, जो फोर्स कारे रत होता है वह है F बराबर M, G, और इसको हमने माल लिया समीकरण 1 वस्तु और प्रत्वी के बीच में गुर्ताकर्शन बल लगता है उसका मान है G, गुर्ट्विय नियतांक, M, प्रत्वी का द्रिविमान, वस्तू का द्रिविमान, और दोनों के बीच की दूरी, दोनों के बीच की दूरी कितनी होती है, प्रत्वी की तिर्जा के बराबर, और इसे हमने रखा R स्कॉायर, अब देखें बच्चों, यह दो आया है, आप इसे नोट डाउन कर लिजिए, अब दोनों ही इस्तिति में बल, एक बल लग रहा है, जो वस्तू पर कारेरत है, G के कारण, F बराबर, M, G, और दूसरा बल लग रहा है, गुर्ट्वाकर्शन के कारण, और वहा है, G, M, M upon R square, हम दोनों की तुलना करते हैं, तो हम समीकरण 1 बराबर समीकरण 2 रखें, तो हमारा आता है M, G, M, G बराबर क्या आजाएगा, हमारा capital G, M, M upon R square, हमने क्या किया, बच्चों, यह समीकरण 1 थी, यह समीकरण 2, यह सुत्र 1, यह सुत्र 2 है, और दोनों में ही बल है, तो हमने दोनों को एक बराबर दो कर दिया और मान रखा, F बराबर M, G है, तो हमने M, G रखा, और F बराबर G, M, M upon R square, तो हमने रखा G, M, M upon R square, अब देखिए बच्चों, यहां पर M, और M, दोनों ही वस्तू के द्रेवे मान हैं, यह दोनों एक दूसरे से कैंसिल हो जाते हैं, कट जाते हैं, तो अब हमारा G, G आता है, यहां पर G, M upon R square, यह हमारा गुरुत्विये त्वरण है, तो हम यहां लिख देते हैं, बच्चों, कि G क्या है हमारा गुरुत्विये त्वरण, Capital G क्या था हमारा, क्या था अच्चो, गुरुत्विये नियतांग, सारत्रिक नियतांग बोला था जिसे हमने, Capital M क्या है बच्चों, प्रेथ्वि की द्रेवे मान, प्रेथ्वि का द्रेवे मान, और R, capital R क्या है बच्चों, प्रत्वी की तरज्या, तो हमने यहाँ पर बता दिया G, G क्या है गुरुत्वे त्वारंड, capital G, गुरुत्वे नियतांक है, गुरुत्वे सार्ट्विक नियतांक कहते हैं जिसे capital M यहाँ प्रत्वी का द्रव्यमान है और R प्रत्वी की तरज्य है और इससे हमारा सूत्र आ गया जी बराबर जी एम अपोन आर स्कॉर तो यह जी क्या है बच्चों गुरुत्वियत वरण तो प्रत्वी के गुरुत्वाकर्षन के प्रभाव में उत्पन्न त्वरन गुरुत्विय त्वरन कहलाता है अब इसका मान निकालते हैं बचों कितना मान आएगा नौट कर लिजे एक बार आप कुछ मान मैं आपको लिखवा रही हूँ आपको याद करने है कैपिटल जी का मान मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था 6.673 था हम यहाँ पर इसको लगबग 6.7 लिख देते हैं गुणा 10 की पावर माइनस 11 नूटन मीटर स्कॉयर प्रती किलोग्राम स्कॉयर किसका मान आया था गुरुत्वियत त्वरण का मान आया था प्रती का द्रिवेमान फिक्स है बच्चो छे गुणा 10 की पावर 24 किलोग्राम प्रती की तरज्या बच्चो फिक्स है पर हम थोड़ा सा तरज्या के बारे में और भी बताएंगे यहाँ पर हमने तरज्या कमान लिया है 6.4 गुणा 10 की पावर 6 मेटर यह वैल्यू हम पुट करेंगे बच्चों इस समीकरण में इसमें तो देखिए बच्चों G बराबर था हमारा G M अपॉन आर इसक्वायर G का मान रखे हम 6.7 गुणा 10 की पावर माइनस 11 M का मान रखे बच्चों M का मान कितना आ रहा है 6 गुणा 10 की पावर 24 यहाँ पर नीचे रखे हम तृज्जा का मान प्रत्वी की तृज्जा कितनी है 6.4 गुणा 10 की पावर 6 और इसका कर दे हम square जब हम यह सारे मान रखते हैं बच्चों तो हमारा इसको solve करना आप लोग घर पर हमारे पास इतना time नहीं कि सबका multiply और solve करके बताएं तो आप इसको solve करेंगे तो इसका मान आएगा 9.8 मीटर प्रती सेकंड इसक्वायर यह प्रत्वी का गुरुत्वियत वरंजी और इसका मान आता है बच्चों 9.8 मीटर प्रती सेकंड इसक्वायर और जब हम numerical करते हैं तो इसका मान लगभग मान लेते हैं 9.8 को लगभग 10 मान लेते हैं लगभग 10 मीटर प्रती सेकंड इसक्वायर मान लेते हैं numerical में जिससे हमें points की कोई problem ना हो तो numerical value हम यह रख सकते हैं जब हम question solve करते हैं तो लगभग मान लेते हैं 10 मीटर प्रती सेकंड इसक्वायर note कर लेजिए बचो तो ये हुआ हमारा मुक्त पतन और मुक्त पतन में हुआ गुरुत्विय तुरण का हमान next topic लेते हैं बच्चो प्रत्वी के गुरुत्वा कर्शन बलके प्रभाव में वस्तूओं की गति कि वस्तूओं किस प्रकार से गति करेंगी गुरुत्वा कर्शन के प्रभाव में वस्तूओं की गति यह हमारा नेक्स टॉपिक है बच्चो प्रथी के गुर्ताक्षन बलके प्रभामे वस्तूओं की गती क्या बताया जाता है कि चाए कोई वस्तू भारी हो चाए हल्की हो चाए छोटी हो या मोटी हो या ठोस हो या खोकली हो जब उपर से नीचे गिराई जाती है तो उनके गिरने की दर समान होती है तो एक प्रेक्टिकल करते हैं एक प्रियोग करते हैं बच्चो और ये मेरे पास एक कागज है देखिए दिखरा होगा आपको कागज दिख रहा है आपको ये कागज ये एक कागज है और ये एक सिक्का है ठीक है अब हम इन दोनों को देखिए ये कागज है और ये सिक्का है और हम इन दोनों को एक साथ गिराते हैं और आप भी गिरा कर देखना या फिर कागज की जगे आप एक पंक ले लेना और इनको एक साथ गिराना तो एक साथ हम छोड़ते हैं ठीक है तो हम क्या देखते हैं बच्चों ये कागज है और सिक्का नीचे गिर गया है डेबिल से कोई बात नहीं तो अगर आप इस प्रयोग को जमीन पे गिरा करेंगे जब एक साथ गिराते हैं तो डोनों एक साथ पहुचने चगाँ आप या फैक टोस इसको ऐखार गिरती है तो पहले पहुचेगा और में पहुचेगा ये काँज की जगए आप एक बहारागास और भीं तो पंक बार में पहुंचता है और सिख्का पहले पहुंचता है क्यों बच्चो एक साथ पहुंचना चाहिए था गुर्त्वा कर schaffen के नियम के अनुसार कि जी का मान सबके लिए एक समान आता है और जी क्या है क्ट दर है किसकी दरर गिरने की दर рукšы door traаг सब के लिए समान आनी चाहिए प्रत्री पर सब के लिए आनी चाहिए 9.8 मीटर 32nd square तो कागज और सिक्का एक ही दर से गिरने चाहिए थे पर कागज लेट गिरता है और सिक्का पहले गिर जाता है क्यों गिर जाता है बच्चों देखिए जब हम कागज को गिराते हैं तो अभी भी हवा थोड़ी सी चल रही है तो देखिए कागज हिल रहा है तो जब कागज को गिराते हैं तो ये उड़ता हुआ जाता है यानि कि हवा इस पर क्या करती है घर्षन लगाती है प्रतिरोध लगाती है इस तरीके से गिराने पर कागज पर हवा क्या लगाती है प्रतिरोध लगाती है घर्षन लगाती है और यह है प्रतिरोध और घर्षन के कारण सिख्के की और कागज के गिरने की दर ये सिख्का है तो सिख्के की सिख्का सिख्के पर देखे जब गिराते हैं तो सिख्के पर कोई घर्षन नहीं लगता हवा की कारण कोई घर्षन नहीं लगता लेकिन कागज को जब गिराते हैं तो कागज पर घर्षन लगता है गर्षन लगने के कारण इसे प्रतिरोध उत्पन हो दियाता है और प्रतिरोध उत्पन होने के कारण इसकी गिरने की दर क्या हो जाती है लेट हो जाती है यानि कि ये सिक्के के बाद में गिरता है तो ये हमने आपको बताया कि सभी के लिए दर समान होती है 9.8 मीटर प्रती सेकंड इसक्वायर लेकिन कागज पर घर्षन के कारण प्रतिरोध उसपन होता है और उस प्रतिरोध के कारण कागज लेट गिरता है और सिक्का पहले गिर चाता है अब क्या हुआ बच्चो एक गैलीलियो मैं पहले आपको न्यूटन से पहले गैलीलियो वज्यानिक बताए थे गैलीलियो गैलीलियो ने पुष्टे की इस चेज की कि चाय वस्तू हल्की हो भारी हो थोस हो खोकली हो अगर समान है इसे शर्ट क्या है समान उचाई से उनको गिराए तो एक ही समान दर से यानिकी एक ही दर से समान दर से वस्तूएं गिरती है उन्होंने क्या किया उन्होंने प्रैक्टिकल किया था बच्चो अभी टाइम हो चला है ब्रेक का ब्रेक के बाद फिर राजर होते हैं झाल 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 तो ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं बच्चों हम बता रहे थे आपको गैलीलियो ने क्या प्रैक्टिकल किया था गैलीलियो ने इटली और इटली में इटली में पीसा है पीसा और यहां पर एक जुकी हुई मिनार है जुकी हुई मिनार गैलीलियो ने विबिन वस्तूओं को एक साथ गिराया और देखा कि सभी वस्तूओं एक इदर से नीचे पहुंचती हैं और उन्होंने पुष्टी कर दी कि वस्तूओं चाहे हलकी हो या भारी हो ठोस हो खोकलियो अगर समान उचाई से गिराई जाती है तो गिरने की दर समान होगी किसने पुष्टी किया ये गैलीलियो ने ठीक है तो प्रैथ्वी के गुर्ताकर्शन बलके प्रभाव में वस्तूओं की गती यह है कि उनका गुर्त्वे त्वरण नियत है और नियत होने के कारण उनके गिरने की दर भी समान होगी अब देखिए बच्चों नेक्स्ट हमारा पॉइंट आता है द्रेव्यमान द्रेव्यमान को हमने small m से लिखा था इसका मात्रक होता है किलोग्राम ग्राम मिलीग्राम तो हम यहाँ पर मात्रक इसका लेते हैं किलोग्राम और आपको यह बात पहले पता ही है कि द्रेव्यमान जड़त्व का माप है जड़त्व का माप जड़त्व का माप कौन है बच्चों द्रेव्यमान ठोस हो द्रव हो या गैस हो कोई भी हो उसमें द्रव्य द्रव्य देखो मैटर पदार्थ पदार्थ या द्रव्य या मैटर तीनों एक ही चीज है पदार्थ पदार्थ को द्रव्य भी बोलते हैं मैटर भी बोलते हैं तीनों एक ही चीज है और द्रव्य की या पदार्थ की तीन अवस्था ही होती है अवस्था अवस्था कितनी होती है तीन थोस द्रव ये द्रव है और गैस आप देखे बच्चों यहाँ पर द्रव्य और एक है द्रव ये द्रव्य आया है और ये द्रव आया है द्रव्य यानि की मैटर यानि की पदार्थ और द्रव यानि की लिकविड तो दोनों अलग अलग चीज है ये द्रव्य होता है पदार्थ के लिए और ये द्राव होता है उसकी तरलता बताने के लिए लिक्विडिटी लिक्विड तो हम कह रहे हैं बच्चों की द्रव्य मान द्रव्य की मात्रा है द्रव नहीं द्रव्य द्रव्यमान क्या है द्रव्य की मात्रा पदार्थ की मात्रा द्रव्यमान जड़त्यू का माप होता है द्रव्य की मात्रा है इसका मात्रा किलोग्राम है द्रव्यमान में सिर्फ परिमान होता है परिमान होगा दिशा नहीं होगी यानि कि द्रेवेमान अदिश राशी है अगर आपने एक किलो दूद लिया तो ये दूद एक किलो ही रहेगा चाहे दूद का दही बन जाए तो भी एक किलो ही रहेगा लेकिन हम इसको डेड़ किलो यानि कि नियत रहता है बदलता नहीं है तो द्रेवेमान नियत रहेगा अगर हमने जितना लिया है उतना ही रहेगा चेंज नहीं कर सकते बिना उसमें से पदार्ज को निकाले या डाले द्रेवेमान कभी भी शुन्य नहीं हो सकता अगर हमने एक किलो लिया है तो एक किलो ही रहेगा तो द्रेवेमान का मान शुन्य नहीं होता तो आपने क्या देखा द्रव्यमान द्रव्य की मात्रा है ये एक परिमान है इसमें दिशा नहीं होती ये अदिश राशी है द्रव्यमान हमेशा फिक्स रहेगा द्रव्यमान का मान कभी भी शुन्य नहीं होता और द्रव्यमान का मात्रक होता है किलोग्राम और द्रव्यमान जड़त्व का माप होता है हमें जड़त्व पता चलता है द्रव्यमान से कि इसका जड़त्व अधिक है या कम है Not down कर लीजिए बच्चो Next आता है हमारा भार द्रवेमान होता है मास मास ठीक है म डबल म ए डबल एस अब हम पढ़ रहे हैं भार और भार को इंग्लिश में बोलते हैं वेट भार को शो करेंगे हम डबलू से भार क्या है भार वस्तू का भार गुर्त्वाकर्शन बल है प्रत्वी जिस बल से वस्तू को खीचेगी वही बल वस्तू का भार है तो वस्तू का भार गुर्त्वाकर्शन बल है यानि कि भार एक बल है अगर हम देखें बच्चों तो बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणा त्वरण बल को हम लिखते हैं F से तो F बराबर होगा हमारा वस्तु का द्रव्यमान मानते है M और त्वरण मानते है A तो F बराबर M A लेकिन हम कह रहे हैं बच्चों गुर्तवाकर्शन बल और गुर्तवाकर्शन के प्रभाव में त्वरण जी होता है इसमॉल जी तो यहां पर एफ बराबर होगा एम जी एफ बराबर क्या होगा बच्चों एम जी द्रेवेमान गुर्णा गुर्तविये त्वरण यही हमारा क्या होगा गुर्तवाकर्शन बल या भार तो यहां पर हम ड्रबलू बराबर एफ बराबर लिखेंगे एम जी ड्रेवेमान तो हमेशा नियत होगा तो भार डिपेंड करेगा गुर्तविये त्वरण पर जब अंत्रिक्ष में जाते हैं अंत्रिक्ष यात्री तो उड़ने लग जाते हैं हवा में उड़ते हैं वहां पर गुर्तवाकर्शन बल नहीं होता जी का मान होता है शुन्य जब जी का मान शुन्य हो जाता है तो भार देखिए बच्चों जी का मान हो गया शुन्य वहां पर गुर्तवाकर्शन होता ही नहीं है और गुर्तवाकर्शन नहीं होने के कारण डबलू बराबर एम जी M तो रहेगा, द्रिव्यमान तो रहेगा, उसकी मात्रा तो रहेगी, इंसान तो दिखाई देगा न वहाँ पर अगर हम अंत्रिक्ष पे चले जाएं तो हमारी ये बाड़ी तो रहेगी न तो हमारा द्रेवे मान तो रहेगा हमारी मात्रा तो रहेगी लेकिन वहाँ पर गुर्टवा कर्षण नहीं है गुर्टवा कर्षण का मान कितना है जीरो , yield भार भी क्या हो जाएगा बच्चों जीरो पर जब भार जीरो होता है तो उसको बोलते हैं भार Pap र्हींता वजन ही नहीं है द्रव्य मान्तों है लेकिन गुर्त्य त्वरर्ण गामान जीरो है तो वहां तो यह तो विए अंतुरिक्षकि आद प्रैथवी पर गृत्वाकर्शन या गृत्विय तोरण का मान है जी qu should और चंद्रमा पर गृत्वाकर्शन होता है रहा हम चंद्रमा का बताएं जी एम जयानी की मून चंद्रमा पर अगर हम गुर्त्वाकर्शन बताएं तो प्रत्वी यानि की आर्थ क्या प्रत्वी के गुर्त्वे तरण के बराबर होता है चंद्रमा पर गुर्त्वे तरण नहीं वहाँ पर प्रत्वी के गुर्त्वे तरण का एक बट्टा छे 1 by 6 प्रत्वी के गुर्ताकर्शन का छट्वा भाग होता है कहां पर चंद्रमा पर तो वस्तु का भार भी डबलू भी क्या हो जाएगा प्रत्वी के भार का एक बटा छट्वा हिस्सा हमारा यहां पर वजन है मानलों पचास किलो पचास किलो जो वजन देए हम यहां वजन देखिए आप यह चीज समझें हम जब तराजू पर अपने आपको तोलते हैं तो हमारा आता है वजन और वो हम लिखते हैं पचास किलो बच्चों 50 किलो वजन जो लिखा जाता है वो किलो किलो होता है द्रिवेमान तो यहाँ पर M बराबर 50 किलो ग्राम आना चाहिए लेकिन बच्चों देखिए भार W होता है M G और M G क्या है एक बल और बल का मातरक है न्यूटन बल का मातरक क्या है न्यूटन तो भार का मातरक भी क्या होगा न्यूटन लेकिन हम क्या करते हैं जब अपने आपको तोलते हैं तो कहते हैं 50 किलो के हैं तो यहाँ पर 50 किलो ना बोलकर क्या बोलना चाहिए 50 न्यूटन और ओरिजनल्टी अगर हम देखें बच्चो तो ये जो 50 किलो लिखा है इसको हमें कितना लिखना चाहिए 50 न्यूटन और अगर हम ओरिजनल्टी देखें बच्चो तो हमारा जी का मान आता है लगबग 10 तो यहाँ पर 10 तो क्या हो गया हमारा गुरुत्वे त्वरण ही हो गया M और G होता है न तो 10 तो क्या हो गया हमारा गुरुत्वे त्वरण तो हमारा मास हमारा दिर्वेमान कितना है 5 तो हमारा द्रवेमान 5 किलो है और जब हम इसको गुरुत्वेत वरंट से मल्टिप्लाई करते हैं तो हमारा 50 आता है और हम इसको 50 किलो बोल देते हैं ये 50 किलो नहीं है बच्चों 50 न्यूटन है तो आप देखेंगे की भार भार क्या है, डबलू और डबलू क्या है, यह एम जी यहाँ पर दिशा का भी ग्यान होता है, यह एक सदिश राशी है इसमें परिमान और दिशा दोनों होते हैं और भार का मात्रक भार एक बल है इसका मात्रक न्यूटन है और भार, द्रेवेमान की माप है द्रेवेमान तो जड़त्वी की माप है और द्रेवेमान की माप कोन है, भार तो यह हमारा भार होता है नेक्स टरन पर हम भार और द्रेवेमान में अंतर देखेंगे वैसे तो मैंने आपको समझा दिया है आप इजीली बता सकते हैं कि भार बल है और द्रेवेमान मात्रा है भार सदिश है द्रेवेमान अदिश है भार का मात्रक न्यूटन है द्रेवेमान का मात्रक किलोग्राम है भार शुन्य हो सकता है लेकिन द्रेवेमान शुन्य नहीं हो सकता तो आज के लिए बच्चो इतना ही नेक्स्ट रन पर मिलते हैं द्रिवेमान और भार में अंतर के साथ थैंक यू